नमस्कार, मैं Dr.Rashi Jain आप लोगों का स्वागत करती हूँ। आज का ये वीडियो पूरा अंत तक सुनिएगा, ये बहुत ज़रूरी है और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये शेयर जो मैं बोल रही हूँ ना, ये इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये जिम्मेदारी होगी आपकी। और क्यों जिम्मेदारी होगी, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने की, ये वीडियो के अंत तक आपको समझ में आ जाएगा। क्या मैं बताने जा रही हूँ, क्यों मैंने ऐसे लिखा है कि कोरोना से हम जीत जाएंगे मगर इससे नहीं जीत पाएंगे। क्या चीज़ है ऐसी जिससे हम नहीं जीत पाएंगे? बड़े ध्यान से इस वीडियो को सुनिएगा, हो सकता है आपकी और आपके लोगों की लाइफ जो है चेंज हो जाए, आपका नज़रिया बदल जाए इस वीडियो के बाद। बड़े ध्यान से इसलिए इस वीडियो को सुनिएगा। चाहे मैं बताऊं आपको, हम चाहे कितने ही बार सुन ले कि बीमारी से डरना है, बीमार से नहीं डरना है, हम कितने ही बार सुन ले बीमारी से लड़ना है, बीमार से नहीं लड़ना है, लेकिन हम नहीं बदलने वाले। कोरोना से तो हम जीत जाएंगे, लेकिन ये सोच I don't know कब चेंज करेंगे। You know what, मैंने एक बचपन में कहानी सुनी थी जहाँ पे एक इंस्ट्रक्टर जो है ना, आ, सिखाता है कुछ चिड़िया लोगों को कि शिकारी आएगा और वो क्या करेगा, वो जाल बिछाएगा, फिर दाने डालेगा। आप लोगों को जब भी ऐसा दिखे कि दाना डाला गया है और, आ, जाल फैलाया गया है तो आप उस जाल में मत फंसना। वो सारी की सारी चिड़िया जो रहती है वो इसको रट लेती है कि ओके शिकारी आएगा, जाल डालेगा, दाना डालेगा, हमको जाल में नहीं फंसना है। वो रट लेती है, बहुत अच्छे से रट लेती है। और फिर शिकारी एक दिन आता है, जाल फैलाता है, दाने डालता है, चिड़िया इस बात को गाती है और दाना खाने पहुंच जाती है और फाइनली ट्रैप्ड हो जाती है। ऐसे ही हम लोगों के साथ है, हम सुन रोज रहे हैं कि बीमारी से लड़ना है, बीमार से नहीं लड़ना है, लेकिन हम करते वही हैं। और आज हम कोरोना के लिए चलो प्रिपेयर हो रहे हैं कि ओके कोरोना बीमारी वाले से नहीं लड़ेंगे, लेकिन बाकी बीमारियों का क्या करें? आपको नहीं लगता हम समाज में ऐसे ही करके रखे हैं? ये तो कोरोना आया तो ये चीज़ें निकल के भी आई, वरना ये तो चीज़ें आती ही नहीं सामने। शायद सारी चीज़ें अंदर ही अंदर जैसे इतने सालों से चल रही थी वैसे ही चलती। आज भी लोग करते हैं, बहुत भेदभाव होता है, बहुत ज़्यादा मरीजों के साथ ये किया जाता है। किसी को सिकलिंग हो जाए, थैलेसेमिया हो जाए, किसी को कोई स्किन डिसीज़ हो जाए, कोई डिप्रेशन में चला जाए, कोई मेंटल डिफॉर्मिटी आ जाए, बॉडी में डिफॉर्मिटी हो जाए हो जाए, इवन अगर किसी का रातों रात बाल ही गिर जाए और वो गंजा हो जाए तो भी लोग उसको इस नज़र से देखते हैं जैसे मानो बाप रे, उस वो या तो बहुत बड़ा इस संसार का पापी है या फिर एकदम उसके साथ कुछ दुर्भाग्य हो गया उसका, उससे ज़्यादा तो कोई दुखियारा होगा ही नहीं। और दोनों ही गलत होता है। क्यों गलत होता है ये भी समझते हैं, लेकिन पहले इसको समझिए कि अगर हम ऐसे ही करते रहें कि हम या तो दया की नज़रों से देखें या तो उन्हें सम्मान ना दें, उनकी बीमारी के साथ उन्हें स्वीकार ना करें, तो क्या हमारी दुनिया अच्छे से चल पाएगी?
कितना टैलेंट वेस्ट हो जाएगा अगर हम लोगों को इस ही नज़र से देखते रहें कि इसको टाइटल लगा दे, उसको टैग कर दे, अच्छा ये तो ये बीमारी वाला है तो इसको काम में नहीं रखेंगे, इसकी शादी नहीं हो सकती क्योंकि इसको ये बीमारी है। You know what, आधे से ज़्यादा लोगों को तो बीमारी का ढंग से ज्ञान ही नहीं होता है कि वो बीमारी है कैसी, वो छूत से फैलती भी है कि नहीं, छूने से फैलती भी है कि नहीं, वो दूसरे जनरेशन तक जाएगी जाएगी भी कि नहीं जाएगी, ये सब कुछ नहीं वो जानते। लेकिन बीमारी के नाम सुनते ही उस पर्सन को ये बीमारी है, अच्छा ये भी नहीं जानना चाहते कि उसको ये कॉम्प्लिकेशन है भी या नहीं, उसको सच में ऐसी चीज़ें होती है या नहीं, उतनी सीवियर होती है या नहीं होती। बस वो तो ये जानते हैं कि ओके ये बीमारी है। और अच्छा आपको मैं बताऊं, दया भी दिखाते हैं तो कैसे दिखाते हैं, अरे बाप रे इसको बीमारी हो गई, ये दया नहीं करते कि उसकी मदद करें। सोचिए कितनी ख़राब बात है। आपको नहीं लगता ह्यूमैनिटी पे ये दाग है सबसे बड़ा? तो इसलिए मैं कह रही थी, इसलिए इन चीज़ों को समझिए। अगली बार सही तरीके से दया दिखाएं, सही तरीके से उनको स्वीकार करें। You know what, सिर्फ कोरोना के मरीज को ही स्वीकार करने की ज़रूरत नहीं है, हमारे सोसाइटी में बहुत सी चीज़ों को स्वीकार करने की ज़रूरत है। आपको नहीं लगता शरीर को अगर बुखार हो सकता है तो मन को भी तो डिप्रेशन आ सकता है, क्या फ़र्क पड़ता है? हमको बहुत ज़्यादा इसको स्वीकार करने की ज़रूरत है और लोगों को समझाने की ज़रूरत है। डिप्रेशन या या ऐसा समझो ना कि हर कोई ऐसा पागल नहीं होता जिसको हम एकदम पागल समझ लेते हैं। किसी को काउंसलर के ऑफिस से बाहर आते देखते हैं ना, काउंसलर की क्लिनिक से बाहर आते देखते हैं तो समझते हैं इसको तो ये तो पक्का पागल है इसीलिए गया है। यही तो सोच बदलने की ज़रूरत है। तब तो हमारा इंडिया, तब तो हमारा भारत, हमारा देश, हमारी हमारा विश्व सब आगे बढ़ेगा, नहीं तो ये यहीं रह जाएगा, लड़ते रहना फिर। और फिर हम कैसे ग्रो करेंगे अगर हम एक बड़े पैमाने के लोगों को स्वीकार नहीं करेंगे, हम लोगों को उनकी डिफॉर्मिटी, उनकी बीमारी के साथ स्वीकार नहीं करेंगे तो कितना कुछ मिस हो जाएगा, कितना कुछ लाइफ में हानि हो जाएगी। आप सोचिए, क्या आपको क्या लगता है सिकलिंग पेशेंट अच्छे नहीं होते होंगे मन से? उनको हक नहीं होता होगा कि उनकी शादी सही से हो, सही जगह हो, सही लोगों के बीच में हो? क्या उनका हक नहीं बनता होगा कि वो अच्छे पोस्ट में जाएं? या थैलेसीमिया मरीज का ऐसा हक नहीं बनता होगा, या किसी को स्किन की कोई बीमारी हो जाए तो आपको नहीं लगता कि उसका भी घर अच्छे से बसना चाहिए, उसको सही जगह जॉब मिलना चाहिए, लोग उसको सही नज़रों से देखें, उसका भी वैसे ही, उसे भी वैसे ही ट्रीटमेंट मिलना चाहिए जैसे आपको और हमको मिलता है। आपको क्या लगता है? सोचिएगा इस विषय में बहुत। You know what, हम इस बीमारी से ग्रसित हैं, इस मानसिकता से ग्रसित हैं, लोगों को एक मतलब अजीब सी भावना से देखते हैं। अगर बीमारी का पता चलता है ना, खासकर ऐसे लॉन्ग टर्म बीमारी का, तो हम तो या तो ये समझते हैं कि अरे इससे दूर रहो, ये खतरा है समाज के लिए, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता है। 99.99% केस में ऐसा नहीं होता है।
कि कोई हमारे लिए खतरा होगा या समाज के लिए खतरा होगा। हमको पूरा ज्ञान ही नहीं होता है। जैसे कोरोना का हमको ज्ञान नहीं था तो हम सब ये सब करते थे। ऐसे ही बाकी के बाकी बीमारी के केस में भी है। तो इसलिए समझें इस बात को, और यही मैं चाहती हूँ। और मुझे लगता है कि अगर आप इस वीडियो को अभी तक सुन रहे हैं ना, तो आप इस बात को समझेंगे और अगली बार लोगों को सही नज़र से देखेंगे, सही सम्मान से, सही से सम्मान देंगे, सही से स्वीकार करेंगे, उनको उनकी बीमारियों के साथ समझेंगे, उन्हें सही तरीके से दया दिखाएंगे। और आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और इसलिए आप इसे शेयर भी करेंगे और आप बदलेंगे, क्योंकि आपने ये वीडियो लास्ट तक सुना। धन्यवाद, नमस्ते।